नमस्कार मित्रों, आज से हर रोज़ हम हर एक मसल्स के लिए पुरातन भारतीय व्यायाम पद्धति में से व्यायाम प्रकार देखेंगे। तो आज सर्वप्रथम हम chest यानी कि छाती के लिए व्यायाम प्रकार देखेंगे। आज से मैं हर रोज़ एक एक वीडियो डालूँगा जिसमें हर रोज़ अलग अलग प्रकार के मसल्स के लिए अलग अलग भारतीय व्यायाम पद्धति के व्यायाम होंगे। तो सबसे पहले हम पूरे chest की ग्रोथ के लिए साधारण दंड लगाएंगे। वैसे तो साधारण दंड पूरे शरीर का व्यायाम है, लेकिन इसमें chest का बहुत अच्छी तरीके से विकास होता है। साधारण दंड में हमारे chest के मसल्स पूरे रेंज ऑफ मोशन में मूव होते हैं। इसी वजह से साधारण दंड से हमारे chest का पूरा विकास होता है। साधारण दंड के बाद अपर chest के लिए हमें साधारण दंड ही करना है, लेकिन इसके लिए हमें पैरों को हाथों से ऊपर रखना है और फिर दंड लगाने हैं। ऐसा करने से भी पूरे chest का ही विकास होता है, लेकिन पैरों की ऊंचाई ऊपर होने की वजह से, इस तरह का एंगल होने की वजह से हमारे अपर chest का विकास अधिक प्रकार से होता है। तो अपर chest की ग्रोथ के लिए हम पैरों को ऊपर रख के फिर साधारण दंड लगाएंगे। साधारण दंड के बाद हम कुछ पत्थरों के साथ हमारे chest का व्यायाम करेंगे। आप पत्थर ले सकते हो, स्कूल बैग ले सकते हो या घर पर किसी भी प्रकार का कोई वज़न इस्तेमाल कर सकते हो। इसे करने के लिए हम लेटकर जैसे जिम में व्यायाम करते हैं उसी प्रकार से लेट जाना है और फिर वज़न को ऊपर पकड़ के फिर chest प्रेस करते हैं, उस प्रकार से प्रेस करना है। यहाँ पर भी आपके शरीर का जिस प्रकार से एंगल होगा उस प्रकार से आपकी chest की ग्रोथ अलग-अलग प्रकार से होगी। आप सीधे लेट गए तो पूरी chest का अधिक विकास होगा और अगर आप थोड़े टेढ़े लेट गए, जैसे कि मैं यहाँ पर लेटा हूँ, तो उससे अपर chest का अधिक विकास होता है। तो साधारण दंड में और इस प्रकार से वज़न उठाने में आपके chest के साथ शोल्डर और ट्राइसेप का भी विकास होता है। तो सिर्फ chest के विकास के लिए हम कोई भी दो ऐसे वज़न लेंगे जिससे कि हम आसानी से 15 से 20 रेपिटेशन लगा पाएंगे। यहाँ पर मैंने दो पत्थर लिए हैं तो उनसे मैं chest फ्लाइज करूँगा। अपनी कोहनी को अपने कंधे की लाइन में रखते हुए हमें हाथों को हिलाना है। वज़न को जब नीचे ले जाते हैं तब धीरे-धीरे ले जाना है और ऊपर भी धीरे-धीरे लाना है। वज़न पर कंट्रोल रखना है। तो chest की ग्रोथ के लिए ये हो गए बहुत ही आसान ऐसे चार व्यायाम प्रकार। इसी प्रकार से अब हम रोज़ back, shoulder, bicep, tricep, legs, abs इन सभी प्रकारों के लिए पुरातन भारतीय व्यायाम पद्धति के व्यायाम देखेंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।